तो अगला इंटेक का जो नोटिफिकेशन है इंडियन एयरफोर्स ने आज जारी कर दिया है और इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो 17 मार्च 2023 से आपका शुरू होगा और लास्ट डेट 31 मार्च 2023 रहेगा। तो अभी तक जो प्रिपरेशन कर रहे थे कि अगला इंटेक में हम चांस लेंगे, इस इंटेक में मेरा पूरा तैयारी नहीं है, चाहे वो आपका फिजिकली हो चाहे आपका वो रिटर्न का हो, ठीक। अभी आप देख रहे थे कैसा होता है क्या होता है। अब बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो फर्स्ट टाइम इंडियन एयरफोर्स में एग्ज़ाम को क्लियर किए हैं और फिजिकल में वो रह जाते हैं या रनिंग में, मतलब मान के चलो कि आज वो आज पहला दिन था फिजिकल का, ठीक, बहुत सारे लड़के बाहर भी हुए होंगे। जहाँ तक रिपोर्ट आ रहा है कि बहुत सारे लड़कों को फिजिकल में बाहर किया गया है आज, और एसआरटी में भी बहुत सारे लड़के बाहर हुए हैं, जीडी में भी बाहर हुए हैं। तो पूरा पूरा जब रिव्यू मेरे पास आ जाएगा, जेन्युइन रिव्यू जब आएगा तो हम आपको शेयर करेंगे, वीडियो बनाकर आपको दे देंगे। आप लोग देखिएगा कि कौन सा टॉपिक पूछा गया जीडी के अंदर में, कितने लड़के शॉर्टलिस्ट हुए, मेडिकल के लिए कितने को अपॉइंट किया गया, तो सारा जानकारी देंगे, मेडिकल कहाँ पर होगा, कब होगा। तो एक जेन्युइन रिव्यू हम आपके साथ शेयर करेंगे, ऐसे मत हवा में कुछ हम नहीं बोलने वाले हैं, ठीक। तो आप लोग वेट करिए, जैसे ही रिव्यू आता है लड़का निकल जाएगा सेंटर से बाहर, वो रिव्यू शेयर करेगा, हम आपको बता देंगे। तो आप फोकस कर लेते हैं कि देखो, अगर आप पीएफटी में आज बाहर हो गए हैं, चाहे आप फिजिकल में बाहर हो, चाहे आप एसआरटी में बाहर हुए हैं, ठीक, या इसके पहले आपने रिटर्न दिया था जो आपका ऑनलाइन एग्जाम था उसमें आपका रिजल्ट नहीं बना, कुछ नंबर के आप चुक गए, ठीक, कुछ नंबर से रह गए, आपका नहीं हो पाया, तो ऐसे कैंडिडेट अगर आपके पास डीओ भी बचा है तो आप इस फॉर्म को भरिएगा और अभी से तैयारी में जुट जाइए। जितना हो सके आपको अच्छा बेटर मार्क्स, ठीक है, जितना हो सके पिछला जो जितना मार्क्स आया था उससे आप अच्छा मार्क्स लाइए, ठीक। अगर आपको लग रहा है कि फिजिकल में इस बार चुक गए तो फिजिकल में अभी से आप लग जाइए। रिटर्न के साथ साथ रिटर्न का तो तैयारी आपका हो ही रहा है, लेकिन फिजिकल में आप देखिए कि सात के अंदर हमको दौड़ना ही दौड़ना है और हमको पुशअप कैसे मारना है, सारा चीज़ आप करिए। तो कुछ लड़के करते क्या, चाहे गर्ल्स हो चाहे बॉयज़ हो, देखो हम दोनों का हम बात करेंगे कि दोनों का फॉर्म फिलअप होगा इसमें, ठीक। वो कहते हैं कि हम जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक हम फिजिकल में नहीं लगेंगे। इस बार का गलती आप लोगों का यही था कि रिजल्ट आने के बाद बहुत सारे लड़के फिजिकल की तैयारी में लग गए। तो आठ दस दिन में आप मिल्खा सिंह नहीं बन जाएंगे और आठ दस दिन में आप पुशअप मारना सीख लेंगे। जो आज तक पुशअप नहीं मारा वो उसको अगर पुशअप मरवाया जाएगा तो आठ दस दिन में उसको ढंग से पुशअप नहीं मारना आएगा। वो पुशअप का बस ए बी सी डी सीख सकता है, लेकिन उसको पुशअप होल्ड वाला अगर हम आठ दस दिन बोल दें मारने के लिए कि आठ दस दिन में होल्ड वाला पुशअप का प्रैक्टिस कर लो एकदम बढ़िया तरीके से, तो नहीं हो पाएगा, ठीक। एक वो जो प्रोफेशनल क्या, जो एक महीना से लगातार मार रहा है, पुशअप मार रहा है, रनिंग कर रहा है, सिटअप कर रहा है, वो बहुत अच्छा ढंग से करेगा। इसीलिए हम आपको हर वीडियो में चिल्ला चिल्ला कर एक तारीख से ही बोल रहे थे कि अगर आपने रिजल्ट बढ़िया, आप देखो रिटेन का आपको हम बात कर लेते हैं, एग्ज़ाम देते ही आपको पता चल जाता है। जैसे ही आप ऑनलाइन एग्ज़ाम देते हैं आपको आइडिया लग जाता है कि हम इस बार पास होंगे या फेल होंगे।
ठीक है, तो उसी से अंदाज़ा लग जाता है। लेकिन आपको यूट्यूब पर बोला जाता है कि इतने का इतने में हो जाएगा, उतने में हो जाएगा। देखो आपको एक आइडिया लेकर चलना है कि चाहे आपका ग्रुप एक्स हो चाहे आपका ग्रुप वाई, ठीक, कभी भी आपको कोशिश करना है। अब तो देखो नॉर्मलाइजेशन हो रहा है, नॉर्मल सी बात है, तो इसमें आपका नुकसान भी है, इसका फ़ायदा भी है। अभी देखो जैसे गर्ल्स का कितना गया, ट्वेंटी थ्री गया, बॉयज़ का देख लो आप कितना गया, ठीक। तो नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका इसका नुकसान भी होता है, इसका फ़ायदा भी है। इसीलिए हम आपसे अब बोलेंगे कि अब वाई ग्रुप में भी आपको 40 प्लस नंबर लाना पड़ेगा। 40 तो मान के चलो मिनिमम हो जाएगा। आप कोशिश करो कि अब 50 में कम से कम 44 तो वाई ग्रुप में आपको चाहिए ही चाहिए। 44 43 वाई का बात करें तो इतना नंबर 50 में आपको लाना ही पड़ेगा किसी भी सूरत में। चौवालीस, चौवालीस प्लस तैंतालीस इससे कम लाएंगे आप बॉर्डर पर आ जाएंगे, फिर फंसते हुए नजर आएंगे। बात रहा हो एक्स ग्रुप का तो 45 प्लस टच करना पड़ेगा आपको। ग्रुप एक्स में 45 प्लस जाना ही पड़ेगा आपको, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद स्थिति आपका बहुत ही ख़राब हो गया है। आप देख रहे हैं कट ऑफ कितना इनिशियल गया है अभी इस बार का, कितने अभी देखो कितने लड़के आपका पीएफटी में बाहर हो जाएंगे, ठीक। तो यही आपका आ, मेरा मतलब रिक्वेस्ट रहेगा कि फोकस के साथ आप लोग, अगर आपको थोड़ा सा भी लग रहा है कि हाँ हमको एयरमैन अग्निवीर बनना है एयरफोर्स में, तो आपको अब देखो थोड़ा सा भी ये नहीं करना पड़ेगा कि आप किसी भी चीज़ के लिए टाइम लेंगे, दस दिन का ही टाइम मिलेगा। अब मेडिकल अभी तुरंत होगा आपका, तो हर चीज़ फास्ट हो रहा है, ठीक। अब इसीलिए आपको हम बता दिए। अब डीओबी का अगर हम बात कर ले तो, तो सत्रह तारीख से आपका स्टार्ट हो रहा है और online examination will be conducted बीस मई लिखा हुआ है। देखो एग्जाम डेट भी यहाँ पर आ चुका है कि जो एग्ज़ाम होगा आपका वो 20 मई 2023 को लिया जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ कि 20 मई 2023 से आपका एग्ज़ाम भी चालू हो जाएगा। तो आपका मार्च में रजिस्ट्रेशन का काम खत्म होगा, आपके सामने एक महीना का। अभी अब कुछ लड़के बोलेंगे कि हम तो रजिस्ट्रेशन के बाद ही अब जब आएगा डेट तब देखेंगे। नहीं, यही आपका गलती है। स्टार्ट कर दो पढ़ाई, देखो कहाँ पर कैसे हमको क्रैक करना है, कितना नंबर चाहिए, माइंड एकदम लगा लो अब इसी पर अगर आपका डीओबी है तो। अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या इसका क्या बन क्या रहा है, कितना इसका डीओबी का क्या सीन है। तो देखो डीओबी आपका 26 दिसंबर 2002 से लेकर 26 जून 2006 के बीच में आपका रहना चाहिए। कितना? 26 दिसंबर 2002 से लेकर 26 जून 2006 के अगर बीच में आपका डीओबी आता है तो आप इस फॉर्म के लिए दो 2023 का जो इंटेक है इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक। और ये गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए है, ठीक है। तो आप दोनों अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे।
ठीक, और कैसे सब कुछ पता ही है कि क्या क्या होना चाहिए आपका। इंग्लिश में आपका फिफ्टी नंबर, पचास नंबर होना ही जो मतलब बिल्कुल नीड है इसका। इंग्लिश में आपका पचास चाहिए ही चाहिए, भले आपका मैथ में अड़तालीस हो या फिजिक्स में उनचास हो, ठीक, वो चलेगा, लेकिन इंग्लिश में आपका पचास नंबर चाहिए। इंग्लिश में अगर कम होगा तो आप साइंस जो आपका वो एक्स ग्रुप का जो फॉर्म है उसका अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ओवरऑल आपका मिलाकर होना क्या चाहिए, फिफ्टी या फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, तभी आप एक्स ग्रुप के लिए एलिजिबल हैं। वही आपका वाई के लिए, वाई में भी आपका वही सीन चलता है। इंग्लिश का आपका मार्क्स एकदम कंपलसरी होता है, पचास चाहिए ही चाहिए होता है, या उससे ज़्यादा है तो और बेटर है, इससे कम होगा आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ठीक, तो ये नियम है आपका वाई ग्रुप वालों का। ठीक, बहुत सारे कैंडिडेट दोनों अप्लाई कर देते हैं तो वो भी बेटर है। बहुत सारे एक सिर्फ एक्स को करते हैं क्योंकि उनको रीजनिंग आता नहीं है। बहुत सारे लड़के आज एस आर टी में क्यों बाहर हुए, रीजनिंग का क्वेश्चन फंसाया होगा उनको। ठीक, तो इसलिए आपका हर चीज़ का प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उस पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम आपका डेट बता दिए कि एग्ज़ाम डेट कब हो सकता है, आपका डी ओ बी बता दिए, बीस तारीख आपका एग्ज़ाम डेट यहाँ पर बोला गया कि बीस मई दो हज़ार तेईस आपका एग्ज़ाम डेट है और आपका सत्रह से लेके इकतीस तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे। और बाकी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके बाद आपको रिव्यू देखने को मिलेगा हर एक सेंटर का, तो आप लोग सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि कोई वीडियो मिस ना हो। और शेयर कर दीजिए इसको, डेट वेट बता दीजिए, जिसको भरना है भर ले, बढ़िया मौका है। और पूरा फोकस के साथ आप लोग तैयारी करिए, ठीक है। आप लोग हल्के में ले लेते हैं कि चलो यार हो जाएगा, देखो नॉर्मलाइजेशन के बाद बहुत ज़्यादा टफ हो गया है अब, ठीक। तो सीरियस ले और इसको आगे आप लोग कंटिन्यू करें।